तहे दिल से मुबारकबाद भी देना चाहता हूँ और शुक्रिया भी अदा करना चाहता हूँ कि आज इस इंडिया इंटरनेशनल सेंटर के इस मल्टीकल्चरल मल्टीपर्पज़ हॉल में मुबारकबाद मुबारकबाद के मुस्तहक़ हैं। जनाब इज़्ज़त मआब सलमान खुर्शीद साहब हमारे दरमियान मौजूद हैं और एक अहम, एक बहुत ही अहम कामयाबी, हालांकि इनके लिए इस तरह की कामयाबियाँ बहुत मानी नहीं रखती हैं, ज़ाहिर है कि बहुत छोटी सी चीज़ है, लेकिन फिर भी एक मुहिम के तौर पर इसको आपने लिया था और ज़ाहिर है कि लोगों ने आप में जो एतमाद इस मौके पर जिस तरह का एतमाद लोगों ने आपके अंदर जताया है वो बहुत ही काबिल क़द्र है। <clears throat> हम सब तहे दिल से आपको मुबारकबाद पेश करते हैं और आपकी फ़तह को हम सब अपनी फ़तह तस्लीम करते हैं। ये हम उर्दू वाले यहाँ मौजूद हैं इस वक्त। उर्दू से मुराद ये है कि उर्दू के हवाले से जश्न सहाफ़त का ये प्रोग्राम है और हम सब जश्न सहाफ़त के इस जलसे में मौजूद हैं। जैसा कि Media के हवाले से गुफ्तगू हो रही थी पिछले सेशन में, प्रोफेसर अख्तरुल वासी साहब इज़हार ख़याल फ़रमा रहे थे, उर्दू के हवाले से इज़हार ख़याल फ़रमा रहे थे। उर्दू ज़बान को लेकर हमारे मुल्क में जो सूरत हाल इस वक्त है, आ, ये भी कहा जा सकता है कि बहुत बेहतर सूरत हाल नहीं है, लेकिन मायूसी की भी कोई बहुत वजह नहीं है। बहुत सारे मानों में सूरत हाल बहुत बेहतर है। हमारे दरमियान उर्दू सहाफ़त के एक आइकन यहाँ तशरीफ़ फरमा हैं और ज़ाहिर है कि उर्दू सहाफ़त की खिदमत न सिर्फ आपने अपनी पूरी ज़िंदगी में की है, बल्कि एक कई नस्लें आपकी, कम से कम आपके वालिद साहब के हवाले से अगर हम देखें तो पूरी नस्ल जो है आपके वालिद साहब के बुज़ुर्गों की जो नस्ल थी जिन्होंने सहाफ़त की बुनियाद डाली थी, और एक ऐसी सहाफ़त जो आज की सहाफ़त से बिल्कुल मुख्तलिफ़ सहाफ़त थी, एक ऐसी जर्नलिज़्म जो हकीकत पर मबनी थी, एक ऐसी जर्नलिज़्म जो आवाम की आवाज़ को बुलंद करने वाली जर्नलिज़्म थी, आज की तरह की जर्नलिज़्म नहीं जो बेशतर गोदी Media बन कर के रह गई है। आज हमारी जर्नलिज़्म, आज हमारी Media जिस तरह से सरेंडर कर चुकी है इक़्तिदार के सामने, ऐसा कभी नहीं हुआ। यह हमारी तारीख़ में शायद पहली बार ऐसा हो रहा है कि Media जिसका काम ही है इनकलाब का परचम बुलंद करना, सच्चाई और हक़ का परचम बुलंद करना, वो Media जिस तरह से सरेंडर कर चुकी है इस वक्त इक़्तिदार के सामने, ऐसा कभी कुछ नहीं हुआ। इससे पहले भी इक़्तिदार में लोग थे, इससे पहले भी हुकूमतें थीं, लेकिन Media का ये रवैया इससे कबल कभी नहीं था और न भी न इससे पहले किसी सरकार ने ये कोशिश की कि Media को अपने पैरों तले झुका करके रखें और Media को बिल्कुल पपट के तौर पर इस्तेमाल करें। इसकी रवायत हमारे यहाँ इससे पहले कभी नहीं थी। ये बहुत तशवीशनाक है। लेकिन उर्दू Media के हवाले से अगर हम गुफ्तगू करते हैं तो हम पाते हैं कि उर्दू Media, अभी प्रोफेसर अख्तरुल वासी साहब फरमा रहे थे कि सूरत हाल बहुत बेहतर, बहुत ख़राब तो नहीं है, बहुत बेहतर भी नहीं है, लेकिन काफ़ी हद तक तसल्ली बख्श है। आ, मैं इससे जुज़वी तौर पर इत्तफ़ाक़ भी करता हूँ, क्योंकि Media उर्दू में आज अगर आप देखें तो अखबारात की तादाद अब से कबल इतनी नहीं थी कभी, तादाद बढ़ी है अखबारात की, इसमें कोई दो राय नहीं। चैनल्स भी उर्दू में बहुत कम थे, अब आज उर्दू में चैनल्स भी काफ़ी सारे बढ़ गए हैं, जो इलेक्ट्रॉनिक Media की सतह पर भी उर्दू की सूरत हाल कदरे बेहतर हुई है। और ये किसी सरकार की वजह से नहीं हुई है, सरकारी सरपरस्ती की वजह से नहीं हुई है, सरकार का जो रवैया हम सब वाकिफ़ हैं उससे, लेकिन ये आवाम की जो मोहब्बत है इस ज़बान के साथ, इस ज़बान की जो तारीख़ रही है, इस ज़बान के साथ जो तहज़ीब वाबस्ता रही है, इस ज़बान की जो रवायत रही है जिस तरह की एक इनकलाब की रवायत, बगावत की रवायत, मोहब्बत की रवायत, हम बल्कि उर्दू ज़बान को मोहतरम सलमान खुर्शीद साहब डिफ़ाइन करते हैं तो उर्दू ज़बान की दो आ, ऐसी बुनियादी खसूसियात हैं जिसकी वजह से ये ज़बान शुरू से लेकर अब तक अवाम में मकबूलियत रखती है। उर्दू ज़बान इश्क की ज़बान है, मोहब्बत की ज़बान है, अमन और आस्ती की ज़बान है, और उर्दू इनकलाब और बगावत की ज़बान भी है। ये दो ऐसी खूबियाँ हैं इसकी, एक तरफ मोहब्बत है, दूसरी तरफ इनकलाब और बगावत है, इसकी खमीर में शामिल है। और इसी खमीर की वजह से इस ज़बान की जो अहमियत है अवाम में, बावजूद सरकारी सरपरस्ती के न होने के या बहुत कम होने के बावजूद, एक मुखालिफाना रवैया के बावजूद, अवामी सतह पर इस ज़बान की अहमियत आज भी उसी तरह से कायम है, उसी तरह से बरकरार है। Media में ख़ास तौर से अगर आप देखें, फिल्म में आप देखें, अखबारात में देखें, टेलीविज़न के तमाम न्यूज़ में देखें आप, तमाम सीरियल्स में देखें आप, उसकी ज़बान का ज़रा तजज़िया कर लें आप। जो सीरियल्स आप देखते हैं चैनल्स पे, टेलीविज़न पे, जो जो ख़बरें आप सुनते हैं चैनल्स पे, उनकी ज़बान का अगर आप तजज़िया करें, एनालिसिस करें, तो आपको ऐसा महसूस होगा कि ये उर्दू Media है, उर्दू के अल्फाज का इस्तेमाल जिस तरह से होता है, ये उर्दू की ताकत है, इसकी अपनी ताकत है। इसके इसकी ज़बान, इसके लफ्ज़ियात में, इसके डिक्शन में जो एक्सप्रेशन की क़ुव्वत है, वो बहुत कम ज़बानों को वो क़ुव्वत हासिल है। इसलिए ज़बान अपने दम खम पर आज कायम है, अपने दम खम पर ज़िंदा है। मैं ज़रा सा इख्तलाफ करना चाहता हूँ प्रोफेसर अख्तरुल वासी साहब से। मैं ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा, मैं बमुश्किल दो पाँच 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 मिनट हमारे मोहतरम खुर्शीद साहब यहाँ मौजूद हैं। ज़ाहिर है कि इनकी मौजूदगी में बहुत इनके पास वक्त कम होगा, लेकिन हम सब आपको सुनना चाहते हैं और इस मौके पर सुनना चाहते हैं जहाँ आप एक तरह की कामयाबी से सरफराज होकर के एक फ़तह का जो है वो जश्न भी हम इसको, आपके जश्न को हम उर्दू की सहाफ़त के जश्न में आपकी जो फ़तह है उसका जश्न भी हम मना रहे हैं। अभी प्रोफेसर अख्तरुल वासी साहब ने ये फरमाया कि ज़बान सरकारों के सहारे नहीं चलती।
बिल्कुल सही, शत फ़ीसद दुरुस्त, लेकिन मैं इसे आधी सच्चाई कबूल करता हूँ। अगर आप जमहूरी निज़ाम में हैं तो सरकार की ज़िम्मेदारी है कि उस निज़ाम में, उस मुल्क में रहने वाले हर शख्स, हर फ़र्द, हर सिटीज़न के हक़ की हिफाजत करे। वो लिसानी हक़ भी हो सकता है, वो सकाफ़ती हक़ भी उसका हो सकता है, वो उसका जो माशरती हक़ है, वो सब तमाम ही हुकूक जो उसके हैं, उसके ता, उसको तहफ़्फ़ुज़ अता करना सरकार की ज़िम्मेदारियों में शामिल है। अगर हम ये कह के बरी ज़िम्मा कर दें सरकार को कि सरकार की ज़िम्मेदारी नहीं है ज़बान को कायम रखना, ज़बान को ज़िंदा रखना, ज़बान को फ़रोग़ देना, प्रमोट करना, तो गोया हम सरकार को उसकी एक अहम कॉन्स्टिट्यूशनल ज़िम्मेदारी से बरी कर रहे हैं और ये हमारी शिकस्त है। अगर हम सरकार को इस तरह से बरी करते चले जाएं उन तमाम ज़िम्मेदारियों से, तो ज़ाहिर है कि हमारी जमहूरियत जो है वो बहुत देर तक कायम नहीं रह पाएगी। हम एक जमहूरी मुल्क में हैं, एक जमहूरी आइन के तले हमारा निज़ाम चलता है। हर फ़र्द, हर हर सिटीज़न के हुकूक बराबर हैं, यकसां हैं। हर ज़बान, ख्वाह उसके बोलने वाले लोगों की तादाद कितनी भी क्यों ना हो, ये हुकूमत की ज़िम्मेदारी है, जमहूरी निज़ाम की हुकूमत की ज़िम्मेदारी है कि उस ज़बान को तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करे, उस ज़बान के प्रमोशन के लिए, उसके फ़रोग़ के लिए अक़दामात उठाए, उसके लिए स्टेप्स उठाएँ। अगर आप ये समझते हैं कि सरकार की ज़िम्मेदारी नहीं है, तो सरकारें मुख्तलिफ़ ज़बानों को प्रमोट क्यों करती हैं? ये सरकार की ज़िम्मेदारियों में शामिल है। हमारा हक़ है, ये सरकार कोई हम पर वो कोई वो नहीं कर रही, कोई हम पर कोई एहसान नहीं कर रही है। ये हमारा हक़ है, जमहूरी हक़ है, और इस हक़ के लिए हमें आवाज़ उठानी चाहिए। हमें अपने हक़ के लिए आवाज़ उठाने की ज़रूरत है और अपने हक़ को छीनने की ज़रूरत है। अगर नहीं मिल रहा है तो उसके लिए हमें बगावत भी करनी चाहिए, उसके लिए हमें इनकलाब की भी कोशिश करनी चाहिए, उसके लिए हमें सड़कों पर भी उतरना चाहिए। ये हमारा जमहूरी हक़ है। दूसरी बात जो उन्होंने कहा कही, मैं उससे इत्तफ़ाक़ इसलिए करता हूँ कि ज़बान बोलने वालों की जो विरासत है उसका सरमाया है, बोलने वालों का सरमाया है। बोलने वाले अगर नहीं रहेंगे किसी ज़बान के तो ज़बान ख़त्म हो जाएगी, और ज़बान को सिर्फ रोज़ी रोटी के हवाले से ही बोलने का वसीला उसको नहीं बनाया जा सकता है। ज़बान हमारी तहज़ीबी शनाख्त का वसीला होती है, हमारी कल्चरल आइडेंटिटी का वसीला होती है ज़बान। मादरी ज़बान की बात अभी हो रही थी पिछले सेशन में। मादरी ज़बान हमें एक तहज़ीब सिखाती है, मादरी ज़बान हमें वैल्यूज़ और कदरें सिखाती हैं। हम लाख फ्रेंच सीख लें, अंग्रेज़ी सीख लें, जापानीज़ सीख लें, चाइनीज़ सीख लें और ये दावा करें, पीएचडी कर लें उसमें, हम प्रोफेसर उसके बन जाएं, लेकिन हम ये दावा नहीं कर सकते कि हम चाइनीज़ कल्चर को हम अपहोल्ड करते हैं, चाइनीज़ कल्चर को हमने इख्तियार कर लिया, चाइनीज़ कल्चर के हम तर्जुमान बन गए, जापानीज़ कल्चर के हम तर्जुमान बन गए।
फ्रेंच कल्चर के हम तर्जुमान बन गए, ये दावा हम नहीं कर सकते। मादरी ज़बान हमारी जो होती है वो अपने साथ एक तहज़ीब, एक कल्चर लेकर के आती है और वो ताहयात हमारे साथ वो ज़िंदा रहती है, वो तहज़ीब और कल्चर, वो कदरें ज़िंदा रहती हैं। इसलिए भी अगर हम एक ज़िंदा कौम हैं और चाहते हैं कि हमारी तहज़ीब, हमारा कल्चर, हमारी शनाख्त कायम रहे, तो हमें अपनी ज़बान की, की भी हिफाजत उसी तरह से करने की ज़रूरत है। और इसलिए लाजिम है कि हम अपनी सतह पर भी काविशें करें अपनी ज़बान को ज़िंदा रखने के लिए। अपने घरों में अपनी ज़बान, मादरी ज़बान उर्दू हमारी है, तो हम उसके तहफ़्फ़ुज़ के लिए, उसकी कंटिन्यूटी के लिए नई नस्लों को भी हम इस ज़बान से आगाह करें। मैं ये नहीं कहता कि आप अपने बच्चों को पीएचडी करवाएँ, अपने बच्चों को एमए करवाएँ, ग्रेजुएट बनाएँ, लेकिन कम अज़ कम इतनी ज़बान ज़रूर सिखा दें कि वो अपनी ज़बान के अंदर जो मौजूद कदरें हैं, जो तहज़ीब है, उससे वाकिफ़ हो जाएं। बस इतना आप करें। और इसके लिए हमें अपनी सतह पर भी जो काविशें करनी है वो करनी चाहिए और हुकूमत से भी मुतालबा करना चाहिए कि as a citizen of the country हमारा हक़ है कि हम अपनी मादरी ज़बान में, अपनी ज़बान में तालीम हासिल करें। ये हमारा बुनियादी हक़ है और इस हक़ के लिए भी हमें जद्दोजहद करनी चाहिए। तो इन दोनों सतहों पर हमें बेदार रहने की ज़रूरत है। और अगर हम अपनी इस तरह की, इस तरह के शऊर से अगर बेगाना होते चले गए तो रफ्ता रफ्ता हम अपने जमहूरी हक़ से महरूम कर दिए जाएंगे। बहुत वक्त नहीं लगेगा इसमें। दूसरी चीज़ जो बात हो रही थी उर्दू के हवाले से, एक बड़ा अलमिया है उर्दू के साथ, जो उर्दू के लिए खूबी भी है, वो उसकी ताकत भी है और उसकी कमज़ोरी भी है। बिल्कुल बजा फरमाया था हमारे डॉक्टर शफ़ी अयूब साहब ने कि उर्दू जो है वो एक कौमी सतह की ज़बान है। सेंट्रल, एक तरह से आप आपने सेंट्रल लफ्ज़ इस्तेमाल किया था, मैं उसे कौमी सतह की ज़बान है, यानी ऑल इंडिया लेवल की ज़बान है। मुल्क के हर ख़ित्ते में उर्दू बोलने वाले आपको मिल जाएंगे, उर्दू पढ़ने वाले मिल जाएंगे, तादाद हाँ कितनी भी हो लेकिन मिल जाएंगे आपको मुल्क के हर ख़ित्ते में उर्दू जानने वाले, उर्दू पढ़ने वाले। एक लिंगुआ फ्रांका ज़बान रही है और ज़ाहिर है इसकी वजह से उर्दू इतनी मकबूल रही, इतनी मकबूल रही थी कि अंग्रेज़ों को कोर्ट की लैंग्वेज के तौर पर उर्दू को इस्तेमाल करना पड़ा था। ये उनकी ज़रूरत थी, वो उर्दू पर कोई एहसान नहीं था उनका, या उर्दू को प्रमोशन कर, करने का, प्रमोट करने का कोई उनका इरादा नहीं था। सिर्फ अपने इंतज़ामी उमूर को इस्तेहकाम अता करने के लिए उन्होंने उर्दू को कोर्ट की लैंग्वेज बनाया था, क्योंकि वो जानते थे कि उर्दू पूरे मुल्क में बोली जाती है, समझी जाती है और पढ़ी जाती है। इसलिए इस ज़बान को अगर हम इख्तियार करते हैं, कोर्ट की ज़बान बनाते हैं, तो उनको इंतज़ामात में, इंतज़ामी उमूर में आसानियाँ उनको होंगी, इसलिए उन्होंने उसको इख्तियार किया था। लेकिन आज सूरत हाल क्या है? हम आज़ाद हिंदुस्तान में हैं। सैंतालीस के बाद जब हमने एक नया निज़ाम कायम किया तो हमने स्टेट्स को रीऑर्गेनाइज़ किया लिसानी बुनियादों पर, लिंग्विस्टिक बुनियादों पर हमने स्टेट्स को रीऑर्गेनाइज़ किया, क्योंकि वो एक बेहतर और एक सेकुलर तरीका था जिससे हम स्टेट्स को रीऑर्गेनाइज कर सकते थे और किया गया उसको, बिल्कुल बजा तौर पर किया गया, बहुत अच्छी बात थी। लेकिन उसमें उर्दू का जो मुकाम था वो उर्दू कहीं ना कहीं उस स्टेट की बुनियाद, लैंग्वेज की बुनियाद पर स्टेट्स की रीऑर्गेनाइजेशन की वजह से उर्दू कहीं ना कहीं खसारे में चली गई।
उर्दू के हिस्से में महरूमियाँ आई, क्योंकि उर्दू किसी स्टेट की ज़बान सिवाय जम्मू और कश्मीर के किसी स्टेट की पहली सरकारी ज़बान के तौर पर उर्दू को दर्जा हासिल नहीं हुआ। ये उर्दू के साथ अलमिया था, उर्दू के साथ बड़ी नाइंसाफ़ी थी। और ज़ाहिर है कि आज कश्मीर में भी कश्मीर का जो हाल हो चुका है, जो तैया पांचा कश्मीर का हो चुका है आज, जिस तरह से ये हिस्ट्री में पहली बार ऐसा हुआ है कि किसी स्टेट को आपने डिमोट करके यूनियन टेरिटरी का दर्जा उसको दे दिया। अमूमन यूनियन टेरिटरीज़ को स्टेट का दर्जा दिया जाता है, उसको एक बेहतर शक्ल दी जाती है, वहाँ के आवाम के जमहूरी हक़ पर एक तरह से हमला किया गया और उसको यूनियन टेरिटरी की शक्ल, और उर्दू पर भी हमला किया गया, क्योंकि अब उर्दू वहाँ की फ़र्स्ट लैंग्वेज के तौर पर नहीं है। उर्दू के साथ चार और ज़बानों को उसके साथ मुत्तसिल कर दिया गया है, गोया उर्दू की हैसियत को वहाँ डाइल्यूट कर दिया गया है, ख़त्म कर दिया गया है। ये बहुत अफसोसनाक है। तो जब स्टेट्स लैंग्वेज की बुनियाद पर स्टेट को रिऑर्गेनाइज़ किया गया तो वहाँ पे मतलब बंगला, तमिल, पंजाबी किसी ज़बान को आप ले लें, गुजराती, उड़िया, बंगाली किसी ज़बान को आप ले लें, इन तमाम ज़बानों की तालीम का इंतज़ाम उन स्टेट्स में लाजमी है। सरकार की जिम्मेदारी है कि स्टेट की ज़बान में तालीमी निज़ाम को वो अंजाम दे, उसको चलाए और उसके निज़ाम को तक़वियत बहम पहुँचाए। बांग्ला पढ़े बगैर आप बंगाल में सर्वाइव नहीं कर सकते, बंगाल में आपको नौकरी नहीं मिल सकती है। स्टेट गवर्नमेंट की जो नौकरी है उसमें बंगला पढ़ना लाजमी है, बंगला की वाकफियत लाजमी है। तमिलनाडु में ये वाकफियत लाजमी है। तमिल में अगर आप नहीं जानते हैं तो आप तमिलनाडु में आपके लिए कोई जगह नहीं होगी, सरकारी नौकरियों में, मुलाजमतों में कोई आपकी हैसियत नहीं होगी। उसी तरह तमाम स्टेट्स की, किसी स्टेट की बुनियाद आप ले लें। उर्दू कहाँ जाए बेचारी, उर्दू के नाम पर तो कोई स्टेट नहीं दिया आपने, एक स्टेट जो भी था उसको भी डाइल्यूट कर दिया आपने। तो उर्दू तालीमी निज़ाम का हिस्सा अगर नहीं बनेगी, कोई ज़बान अगर किसी मुल्क की तालीमी निज़ाम का हिस्सा नहीं है तो बहुत देर तक वो सर्वाइव नहीं कर सकती है। तालीमी निज़ाम ही किसी ज़बान की बका की सबसे पहली शर्त है और उसी से ज़बान को तक़वियत मिलती है। और सरकार की ज़िम्मेदारी होती है कि रियासती सतह पर और मरकज़ी सतह पर उस ज़बान के प्रमोशन के लिए, उसके तालीम के प्रमोशन के लिए इंतजाम करे, ये उसका आईनी फ़र्ज़ है। लेकिन उर्दू के साथ इस तरह के किसी आईनी फ़र्ज़ को अदा करने की किसी को फ़िक्र नहीं हुई और आज हम उसके शिकार हैं। इसलिए आज हम ये देखते हैं कि आज उर्दू ज़बान एक तरह से रियासती सतह पर, कुछ रियासतों ने बाद में उसे सरकारी ज़बान का दर्जा दिया, दूसरी सरकारी ज़बान उत्तर प्रदेश में, बिहार में, बंगाल के कुछ डिस्ट्रिक्ट्स में, आंध्र प्रदेश में, कश्मीर में तो खैर पहली सरकारी ज़बान का दर्जा उसे हासिल था। दिल्ली में कुछ स्टेट्स में दूसरी सरकारी ज़बान का दर्जा दिया गया, लेकिन ये भी दर्जा हमारे मोहतरम प्रोफेसर अब्दुल वासे साहब यहाँ मौजूद हैं, ये बताएंगे कि वो दर्जा भी कितना अमली सतह पर कामयाब है। सिर्फ फ़ाइलों में है, सिर्फ फ़ाइलों तक महदूद है, अमली सतह पर कुछ नहीं है। जो हुकूक दिल्ली की आप बात कीजिए, दिल्ली में मोहतरमा शीला दीक्षित के ज़माने में उर्दू को दूसरी सरकारी ज़बान का दर्जा दिया गया। एक बहुत अच्छा कदम था, बहुत मुस्तहसन कदम था, अप्रिशिएबल कदम था उर्दू वालों के हक़ को, जो उर्दू का मरकज़ था दिल्ली, उस दिल्ली में उर्दू एक तरह से इरोड होती चली जा रही थी, ख़त्म होती चली जा रही थी, वहाँ पर उसको रिवाइव करने के लिए एक फ़ैसला किया गया था। बहुत मुस्तहसन कदम था, बहुत ही अप्रिशिएबल कदम था, लेकिन अमली सतह पर जो अकदामात होने चाहिए थे वो आज तक नहीं हो पाए। तालीमी सतह पर उर्दू के लिए जो इंतज़ामात होने चाहिए थे वो नहीं हो पाए। मुलाजमत की सतह पर उर्दू के लिए जो इंतज़ामात होने चाहिए थे वो नहीं हो पाए। तो ये एक बड़ा मसला है और हमें, मैं बहुत जल्द अपनी बात ख़त्म करूँगा। एक बड़ा मसला है कि उर्दू के जो हुकूक़ हैं, जमहूरी हुकूक़, आईनी हुकूक़, कॉन्स्टिट्यूशनल जो राइट्स हैं, हम उसकी तरफ से बिल्कुल अपने आप को बेगाना कर लेते हैं, जैसे कि उर्दू हमारी ज़बान नहीं हो, इस मुल्क की ज़बान नहीं हो, जबकि उर्दू यहीं पैदा हुई, यहीं पली बढ़ी, यहीं की मिट्टियों में जो खुशबू थी इस मिट्टी की, उसको उसने अपनी खुशबू बना कर। अमीर खुसरो जो हमारे सबसे पहले शायर थे, जब वो लिखते हैं कि गोरी सोए सेज पे रुख पे डारे केस, चल सज, आ, आ, चल खुसरो घर आपने साँझ भई चौदेस। ये जब हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह का विसाल हुआ, जब वो रुखसत हुए इस दुनिया से, उस मौके पर उनके बेहद करीबी, उनके बिल्कुल एक तरह से हम नवाला हम प्याला थे अमीर खुसरो, उनके उस तरह के मुरीदों में से थे, उन्होंने उनके गम में ये शेर कहा था। किस ज़बान का शेर है ये? हम उर्दू वाले इसे उर्दू का शेर कहते हैं। गोरी सोए सेज पे मुख पे डारे केस, चल खुसरो घर आपने साज भई चौदेस। यानी हज़रत अमीर हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह का जो विसाल था, उस गम का इजहार कि अब हमारे जीने का कोई जवाज़ नहीं बचा, हमारा महबूब तो जा चुका, वो सेज पर, बिस्तर मर्ग पर, वो अपने केस को डाले हुए चेहरे पर सो चुका है, अब गोया शाम हो चुकी, अब हमारे जीने का भी कोई जवाज़ नहीं है। मोहब्बत का एक इजहार इन अल्फाज में किया था। ये है उर्दू, उर्दू की खुशबू इसमें भी शामिल है। वहाँ से उर्दू की बुनियाद पड़ी थी। एक सूफियाना जो तर्ज है उर्दू में, मोहब्बत का, आलमी सतह पर मोहब्बत का, इंसानियत से मोहब्बत का, ये जो उसके अंदर खमीर शामिल किया अमीर खुसरो ने, वो पहले शायर थे। इसकी बुनियाद ही इतनी मजबूत है कि आज भी उर्दू मोहब्बत की ज़बान, इश्क की ज़बान के तौर पर भारत की तमाम ज़बानों पर हावी है। किसी नगमे को आप उठा लीजिए, फिल्मी नगमे को, जो आपके दिल को छूता है वो नगमा, वो नगमा उर्दू का नगमा है, क्योंकि उसके अंदर इश्क का वो रंग भरा हुआ है जो रंग अमीर खुसरो का रंग था। ये उर्दू है हमारी। उस उर्दू के साथ आप देखते हैं कि आज जो सूरत हाल है, ये हमारी नई नस्ल यहाँ मौजूद है। मुझे खुशी है कि बेशतर ये नस्ल वो है जो शायद उर्दू से नाबलद है, नावाकिफ़ है। बहुत कम लोग होंगे यहाँ। मुझे बड़ी खुशी हो रही है, हम लोग उर्दू पढ़ाते हैं, उर्दू के लोगों को, उर्दू रिवायत, उर्दू ट्रेडिशन के आए हुए लोगों को, लेकिन यहाँ पर एक नई ऑडियंस से हमारा इनकाउंटर, हमारा वा, वा, वास्ता पड़ा रहा है। और मुझे खुशी हो रही है कि इन सब के दिलों में उर्दू से मोहब्बत का चिराग रोशन है। उसी चिराग की वजह से आप सब यहाँ मौजूद हैं और इस प्रोग्राम की जो अहमियत है, जो वक़ार है, उसमें आपने अपनी मौजूदगी से इज़ाफ़ा किया है। आप सबको मैं सैल्यूट करता हूँ और ये अपने जहनों में आप रखिए, ख्वाह आप उर्दू आपकी मादरी ज़बान ना हो, लेकिन भारत की हर ज़बान हमारी ज़बान है। भारत की हर ज़बान से हमें उसी तरह से मोहब्बत करना चाहिए जिस तरह से हम अपनी मादरी ज़बान से मोहब्बत करते हैं। तभी जाकर के हम अपने आप को एक ट्रू नेशनलिस्ट के तौर पर अपने आप को साबित कर सकते हैं और उसका दावा कर सकते हैं। और मुझे यकीन है कि ये वो नस्ल है जो उर्दू की ना होते हुए भी ये उर्दू की मोहब्बत रखने वाली जो नस्ल है, यही नस्ल उर्दू की उम्मीद भी है। और हम मायूस नहीं हैं हरगिज़ उर्दू के मुस्तकबिल से। जब तक आप जैसे लोग ज़िंदा हैं, उर्दू कभी ख़त्म नहीं हो सकती है। आप जैसे आशिक जब तक मौजूद हैं, उर्दू कभी ख़त्म नहीं हो सकती। और ये सिलसिला चलता रहेगा नस्ल दर नस्ल। और इस ज़बान के ख़ात्मे की कोई ऐसी, बहुत से लोगों ने इसकी मुकर्रर कर दी थी तारीख़। एक चीफ मिनिस्टर हुआ करते, मैं इसके बाद ख़त्म करता हूँ अपनी बात बिल्कुल। एक चीफ मिनिस्टर हुआ करते थे लखनऊ में, उत्तर प्रदेश के। उस ज़माने में उर्दू को दूसरी सरकार ज़बानी, सरकारी ज़बान बनाने का एक वहाँ एजिटेशन चला रहे थे और जाहिर है कि उस एजिटेशन का एक डेलीगेशन गया था उनके पास और उस डेलीगेशन से बात करते हुए उन्होंने कहा था, मैं नाम नहीं लेना चाहता हूँ उन चीफ मिनिस्टर का, आप समझ जाएंगे, बहुत से लोग यहाँ उनको जानते होंगे। उनसे जब वो डेलीगेशन मिला था तो उन्होंने ये कहा था कि आप लोग उर्दू के मसले को लेकर के परेशान हैं, परेशान ना हो, उर्दू का मसला हल हो जाएगा। Let the time come, वक्त आएगा, कोई पचास साल का वक्फा हमें दीजिए, उर्दू का मसला सिरे से बिल्कुल हल हो जाएगा, कोई मसला ही नहीं रहेगा उर्दू का। उनका इशारा ये था कि आने वाले पचास बरसों में उर्दू ख़त्म हो जाएगी। जब ज़बान ही ख़त्म हो जाएगी तो कोई मसला ही नहीं रहेगा उस ज़बान का, आपको इस तरह से एजिटेशन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये उनके कौल थे उस ज़माने के। आज तकरीबन मेरा ख्याल है कि पचास साल उनकी मौत को हो चुके। उनकी रूह ये देखती होगी कि आज उर्दू फ़रोग़ पा रही है, इतने अखबारात निकल रहे हैं, इतने चैनल्स पे उर्दू का जश्न मनाया जा रहा है, इंडिया इंटरनेशनल सेंटर में उर्दू का जश्न मनाया जा रहा है, तो शायद उनकी रूह को बड़ी तकलीफ़ हो रही होगी। ज़बानें ऐसे नहीं मरती हैं, सरकारें ज़बानों को नहीं मार सकती। ज़बान मरती है अपने बोलने वालों से, ज़बान ज़िंदा रहती है अपने बोलने वालों से। जब तक ज़बान के आशिकीन ज़िंदा रहेंगे, उर्दू ज़िंदा रहेगी। उर्दू Media जो आज किरदार अदा कर रही है, उर्दू Media, हरचंद के Media की सूरत हाल बहुत बेहतर नहीं, मैं उस पर बात कर चुका हूँ, लेकिन उर्दू Media के हवाले से मैं ये कह सकता हूँ कि कदर उर्दू Media अपनी ज़िम्मेदारियों को निभाने में आज किसी हद तक दूसरी ज़बानों के Media का, मैं रीजनल ज़बानों की बात नहीं कर रहा हूँ, बहुत से रीजनल ज़बानों के जो अखबारात हैं, जो चैनल्स हैं, वो बेहद बेहतर Media का रोल प्ले कर रहे हैं, जो Media का असल रोल होना चाहिए। Media, हर आदमी Media पर्सन नहीं बन सकता, हर आदमी सहाफ़ी या जर्नलिस्ट नहीं बन सकता। सहाफ़ी बनने और जर्नलिस्ट बनने के लिए बहुत कुछ कुर्बानी करनी पड़ती है, तभी आप एक एक बेहतर सहाफ़ी बन सकते हैं। आपको सच्चाई और सदाकत के लिए हमेशा कुर्बान रहने के लिए तैयार रहना होता है। आम पेशा नहीं है जर्नलिज़्म। जर्नलिज़्म पेशा है, कुर्बानियों का पेशा है, सेक्रीफाइसेस का पेशा है, सदाकत और हक़ की आवाज़ को बुलंद करने का पेशा है। और जब तक आप उस पेशे को इस अकीदे के साथ, इस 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 शिद्दत के साथ उसको नहीं इख्तियार करते, ज़ाहिर है कि उस पेशे के साथ आप इंसाफ नहीं कर सकते। इन्हीं अल्फाज के साथ मैं अपनी बात ख़त्म करता हूँ और मैं जो कुछ मैंने उर्दू ज़बान के हवाले से अर्ज़ किया और हमारे रहनुमा जनाब खुर्शीद साहब यहाँ मौजूद हैं, मैं ये उम्मीद करता हूँ कि आपने ज़ाहिर है कि अपनी ज़िंदगी भर आपने जद्दोजहद की उन कदरों के लिए, उन वैल्यूज़ के लिए जो जमहूरियत से वाबस्ता वैल्यूज़ थीं। मुझे उम्मीद है कि आज की जो फ़तह है वो हरचंद के बहुत छोटी सी चीज़ है आपके लिए, कुछ नहीं है आपके सामने, आप आपका कद उससे बहुत बुलंद है, बहुत बालातर है। मैं उम्मीद करता हूँ कि आने वाले दिनों में जमहूरी निज़ाम की जो ज़िम्मेदारियाँ हैं, जमहूरी निज़ाम जो इक़्तिदार में जो लोग बैठे हुए हैं, आप उर्दू वालों की आवाज़ बनकर पार्लियामेंट में हमारी आवाज़ बनेंगे और उर्दू की हमायत में खड़े रहेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया।